आज के इस एपिसोड में डिस्कस करेंगे रिलायंस स्टॉक के बारे में, चूंकि इस स्टॉक के क्वार्टरली नंबर्स आते हुए दिखे हैं। Q1 के साथ ही कंपनी ने नाइन रुपीज यानी 90 परसेंट के डिविडेंड को डिक्लेयर करा। नंबर थोड़ा वीकनेस दिखे, जिसके कारण इन रिलायंस जीडीआर देखेंगे तो लगभग सिक्स परसेंट के डाउन ट्रेंड पे है। इसका मतलब ये है कि मंडे यानी कल एक बड़ी गिरावट दिख सकती है। यहाँ देखेंगे तो ऑलरेडी ढाई परसेंट की गिरावट है। और जब भी स्टॉक के रिजल्ट के को प्रिडिक्ट करना हो तो उसके लास्ट डे का जो ट्रेडिंग ट्रेंड है उससे आप देख सकते हैं। और यहाँ देखेंगे तो वन साइडेड डाउन ट्रेंड रहा था और इसके रिजल्ट जो है प्राइस एक्शन जस्टिफाई करते हुए दिखा है। तो आगे न्यूज़, ट्रेंड, रिजल्ट सभी को डिस्कस करें। इससे पहले चैनल को सब्सक्राइब करके दोस्तों में शेयर करें, डिस्क्रिप्शन के लिंक से अकाउंट ओपन कर लें, प्रीमियम टेलीग्राम फ्री है उसको ज्वाइन करें और मार्केट साइंटिस्ट को भी ज्वाइन कर सकते हैं। यहाँ देखेंगे कि नेट प्रॉफिट गिरा है दस परसेंट, टेन परसेंट और इसके साथ ही देखेंगे O two C biz offset overall growth, retail telecom arms जो है उसने उधर थ्राइव देखने को मिला है। यहाँ आगे देखेंगे तो आप पाएंगे कि reliance Q one result update, retail का जो फुटप्रिंट रहा है वो काफ़ी बढ़ते हुए दिखा और कंपनी ने पाँच सौ पचपन five hundred fifty five new store भी खोलते दिखा है। इसके साथ ही यहाँ देखेंगे तो नाइन रुपीज़ के डिविडेंड मिले। बाकी इन डेप्थ एनालिसिस हमने कल भी इसके रिजल्ट को कर रखा है, तो वहाँ इसके नेट इंटरेस्ट, इसके प्रॉफिट, रेवेन्यू, ईबिटा, मार्जिन वगैरह देखना हो तो कल के वीडियो को आप चेकआउट कर सकते हैं। यहाँ स्पेशली जो मुझे दिखाना है वो ये दिखाना है कि स्टॉक छः परसेंट के गिरावट पे रिलायंस इंडस्ट्री जीडीआर दिख रहा है। इसका मतलब ये है कि जो इन्वेस्टर हैं, जो ट्रेडर हैं, उनको बिल्कुल ये रिजल्ट फेवरेबल नहीं दिखा है, जिसके कारण ये पैनिक सेलिंग दिखा है। आगे देखें तो यहाँ इसके वॉल्यूम को देखेंगे तो कंटिन्यूस वॉल्यूम कंसोलिडेट फॉर्म में था, लेकिन इस कंसोलिडेशन फॉर्म के बाद जो स्टॉक में ट्रेंड दिखा है, यहाँ देखेंगे तो यहाँ प्राइस हायर था और जो क्लोजिंग है सबसे नीचे कंसोलिडेट फॉर्म के निचले पायदान का इस समय ट्रेंड दिख रहा है, यानी एक वीकनेस दिख सकता है। टेक्निकली हमने वीकली टाइम फ्रेम ले रखा है, 2548 के लेवल को सस्टेन करें, 2540 के लेवल को सस्टेन करें, क्लोजिंग इसके ऊपर हो तभी लॉन्ग करेंगे। ओवरऑल ट्रेंड वीक है और जो मैक्सिमम सपोर्ट है 2270 का है और इस लेवल को भी रिटेस्ट कर सकता है। कल के लिए ध्यान देंगे कि 2520 यानी 2520 को ब्रेकडाउन करता है तो 2480, 2420 और 2350 तक के डाउन ट्रेंड दिख सकते हैं। अगर 2560 के ऊपर सस्टेन करे तभी लॉन्ग करेंगे, वरना इंट्राडे में एक शॉर्ट पोजीशन मिल सकता है।